ऐसी दिक्कतें आती हैं रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कि अचानक कोई बच्चा खाना खाना बंद कर देता है, अचानक आपके स्टोर की बिक्री कम हो जाती है, अचानक आप चेंज हो जाते हैं, आप बहुत हाइपर हैं, आपको पता है मैं आलसी नहीं हूँ, फिर भी आपका काम करने को मन नहीं करता, मन नहीं लगता आपका, और ऐसा लगता है कि मैं वो रियल व्यक्ति नहीं हूँ। जहाँ आपको लगता है कि जो मेरा बच्चा नेचुरली है वैसा नहीं है, थोड़ा अननेचुरली होने लगता है। काम का रुक जाना, बच्चे का खाना ना खाना, बच्चे का स्टडी में मन ना लगना, तो कोई कारण नहीं नज़र आता, पर ये नज़र का दोष हो जाता है। और नज़र लगभग सभी जगह नज़र को मान्यता प्राप्त है। दृष्टि दोष, नज़र दोष, इसके लिए हजारों सालों से कोई ना कोई प्रयोग लिखे हैं। रामचरितमानस पढ़ें तो श्री राम भगवान को भी नज़र लगती है और शंकर भगवान अपना रूप बदल करके उन, उनकी राम जी की नज़र उतारने जाते हैं बाल अवस्था में। जो नज़र लगती है किसी व्यक्ति का कोई दोष नहीं होता। हमारी जो आंखों की दृष्टि है, किसी संत की दृष्टि देखें, महापुरुषों की दृष्टि देखें, तो उनकी दृष्टि की जो रेजज हैं उनमें शीतलता है, उनमें शक्ति है, वो अपनी दृष्टि से शक्तिपात कर देते हैं। ऐसे ही कुछ लोगों की नज़र में दृष्टि दोष होता है, वो किसी भी चीज़ को देखते हैं, उनके मन में एक आह निकलती है और व्यक्ति की नज़र वहीं लग जाती है। आप देखें कोई व्यक्ति आपके स्टोर में आता है, आते ही रौनक लग जाती है, ग्राहक बढ़ जाते हैं। कोई आता है तो एकदम बिल्कुल शांति हो जाती है, कोई ग्राहक ही नहीं आता। तो सांप की श्रेणी में एक सांप की जाति आती है, अजगर की जाति आती है, तो उसकी दृष्टि में इतनी जहर होता है कि जिस पक्षी को उड़ते हुए ऐसे आकाश में देखता है तो उसकी इच्छा होती है वो पक्षी को गिरा देता है नीचे और खा जाता है। तो ऐसा ही दृष्टि दोष लोगों में होता है। हम किसी के दृष्टि दोष को दूर नहीं कर सकते, पर हम अपनी प्रोटेक्शन कर सकते हैं। अगर नज़र लग रही है तो उसके और बहुत से उपाय हैं, कुछ मैं जहाँ कहने की कोशिश कर रहा हूँ। हमें एवरीडे घी का दिया, तेल का दिया तो जलाना ही चाहिए।
कभी भी आप कुछ भी पूछेंगे तो मैं कहूँगा पहले घी का दिया जलाओ, तेल का दिया जलाओ और अपने इष्ट मंत्र का जाप करो। जो भी हो आप, जो भी आप सिमरन कर सकते हो, जो भी आपके गुरु का शब्द है, जो भी आपको मिला है, उसका जाप करो। उसके पश्चात फटकड़ी ले लें और फटकड़ी को एंटी क्लॉकवाइज सात बार ऐसे सर से उतारें, क्लीम काली का नमः मंत्र पढ़ते हुए। नहीं तो आप अपने गुरुजी का मंत्र भी ले सकते हैं। ऐसे एक पीस को सात बार उतारा, दूसरे पीस को सात बार क्लीम काली का नमः उतारा, तीसरे को उतारा और फिर तीनों पीस को आप जला दें। तवे के ऊपर रख रख करके जला दें और जलाने के बाद फिर उसको ऐसे किसी पेड़ के नीचे रख दें या पानी में डाल दें। दूसरा उपाय, और सख्त नज़र लग रही है तो ये स्पेशल कर्म आप नींबू के साथ भी कर सकते हैं। एक बार नींबू को लें, नींबू को सर से उतारें, एक बार उतारा, सात बार उतारा एक नींबू को, फिर दूसरे नींबू को, फिर तीसरे नींबू को। तो दो लेमन को आप काट करके चार पीस जो है उसको गार्बेज कर दें, एक लेमन को आप जला दें और जलाने से पहले प्रार्थना करें, फटकड़ी करते समय भी प्रार्थना करें कि हे महाकाली, हे माँ, हे भगवान शंकर, मेरे साथ जो भी नज़र दोष है, तंत्र मंत्र दोष है, नेगेटिविटी है, उस नेगेटिविटी का विनाश करना माँ। मैं सूक्ष्म रूप से, स्थूल रूप से, मेरे अंदर भी अगर नेगेटिविटी के विचार हैं उनका भी विश्वास, उनका भी विनाश करना। बाहर से अगर ये कोई शक्ति आई है उसका भी विनाश करना। तो ऐसा आप करेंगे, तीन दिन करें, पाँच दिन करें, आप देखेंगे कि आप फिर नॉर्मल स्थिति में आ गए हैं। इसी के साथ फिर इस प्रयोग को बंद कर देना है। ए, पर मंत्र जाप आपका जो इष्ट का मंत्र है, गुरु का मंत्र है, उसको करते रहना। आशा है आपको इस प्रयोग से लाभ होगा। लाभ हो, भगवान करे, खुश रहें, अच्छे रहें।